तो लास्ट टाइम आपने क्या देखा था छोटी और इस टाइम बड़ी देखेंगे तो छोटी और बड़ी में डिफरेंट क्या है तो यह छोटी और यह चो उपर यह आएं C टाइप और यह नीचे एव से हो यह बड़ी गी कमज में आया क्या छोटी जो है वह ऐसे सिंपल आएगी लेकिन बड़ी ए है उसके उपर यह C टाइप हो उसे हम बड़ी ए कहते है ओके तो उसमें ए ए से एक ए से क्या एक एक मिन्स सुगर कैन क्या सुगर कैन और दूसरा इसी इट क्या इट को क्या बोलेंगे ब्रीक क्या बोलेंगे हम इट को ब्रीक ओके तो रीड and write मैंने यहाँ पे बोड़ पे आपको आपका जी यह पूरा का पूरा एक्सेसाइस जो भी है वो सब कुछ यहाँ पे शॉट में दिया है ताकि आपको समझ में आए ओके तो read and write तो पेले आपको ऐसे simple e पूरा का पूरा दिया है फिर यह dot और फिर ऐसे blank तो यह जो है वो आपने देखा e फिर यह जो है dot joint करने और पोलना है e से e e से it यह हो गया फिर यह e से e e से it ओके समझ में आया तो वैसे आपको यह पूरा का पूरा लिखना है कैसा पूरा then next e यह वाला लेकिन पहले यह देख देख की क्या है की पढ़ो और लिखोरी देन राइट तो इसमें आपको की प्लस यह बड़ी की उसे joint करोगे तो क्या होगा यह वाला की ऐसे ही अगर ख से joint करोगे तो क्या होगा खी फिर गासे joint करोगे तो गी गी ची छी जी जी हमने देखा जा ना बाराकशरी में क्या यह था यह वाला यह था की नहीं बड़ी e वो यह थी क्या की खी गी रेसे तो इसे आपको यहाँ पे पूरी की पूरी जो आलफाबेट है वो लिख देने है next read and read learn and write तो उसमें आपको यह words दिये है तो इश डफली तो इसमें कहाँ पे आई e तो यह रही मिली ना then फकीर दरजी रजाई पाई शहीद and last जमी तेन e से शुरू होने वाले शब्दों को टीक करो टीक write the words which begin with e तो e से जो start होता है उसे आपको write करने यहाँ आपको box दिये है kemant in an तो start कहासे हुआ e से तो यहाँ पे write e start कहासे हुआ e से तो write उत्तर इसमें आया no तो यह blank की रहने दो जन्ड़ा इसमें e आया no तो उसे भी blank रहने दो then e आपको यहाँ पे ऐसे दिया है और यहाँ पे e लिखा है और यहाँ पे arrows के सापने कुछ word दी है यह इजो है वो इन सब के साथ आपको जोइट करके यहाँ पे लिखना है तो कैसे लिखोगे इखो तो इख मीन्स शुगर के फिर इश्वर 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 मीन्स गोड फिर इद तो इद क्या है इद जो है वो मोमेडियर लोगों का फेस्टिवल है फिर इसाई इसाई हो गया गुड तेन इदेंटिफाइ द पिक्चर और राइट इस नेम आपको यहाँ पे पिक्चर दिया उसके नेम लिखने है तो ब्रेकेट में से देखना है तो फिर्स्ट क्या है मचली सेकेंड बकरी थाड हाथी यह जो पिक्चर है वो ड्रो करना पॉसिबल नहीं था तो मैंने आपको ऐसे ही बता दिया है तो मैंने इसका एक एक्सामपल दिया आपको यहाँ पे यह ड्रो करके अब इसके जो भी वर्ड लेटर है वो लेटर आपको लिखने है तो क्या ल करी हुआ क्या ल करी मिन्स वन बोक्ष में वन लेटर लिखना है तो वैसे कौन-कौन सा है देखते करी है हाथी है फिर ककडी है मचली है है ना बहुत सारा तो आपको वो पिडिएफ मिले उसमें साब लिख लेना चीक है तेन आइडिन्टिफाइ दे पिक्चर एंड फिल इन दा बोक्षीज आपको यहाँ पे पिक्चर देखना है और बोक्ष जो है उसमें फिल करना है अब यह जो है एक पसल टाइप है लेकिन मज़ा आएगा देखना मचली और डफली मचली और डफली दोनों में कॉमन क्या है ली है ना कॉमन गड़ तो यहाँ पे मचली का पिक्चर यहाँ पे डफली का पिक्चर अब आपको यहाँ पे मचली लिखना है और यहाँ पे डफली लिखना है जिस सेट जो पिक्चर है वो नेम उस सेट लिखना है ओके? सो मचली तो यहाँ पर आएगा वन बोक्ष में वन लेटर सेव मचली देन डफली के बाजु में डफली वहाँ? वेसे ही ककडी, लकडी, फकीर, दरजी, शरीफा गठरी, नथनी, भवाणी, मकडी एंड लास्ट, कडी ओके? तेन फ्रीफ, नेक्स्ट फ्रीफ, चित्र देखा देखो, बोला करो और वह सब्दली को लूक एट दे पिक्चर, सरकल, दे वर्ड एड राइट इट तो आपको यहाँ पे ऐसे बोक्स में एक पिक्चर दिया है एक्जाम्पल, फीश का दिया है तो आपको इसमें से वो ढूनना है और फिर यहाँ पे यह जो ब्लेंग है उसमें लिखना है तो मचली तो इसके उपर आपको ऐसे करके ऐसे राउंड करना है फिर यहाँ पे लिखना है मचली फिर यह पगडी तो यहाँ पे नीचे आपको दूसरा पगडी का भी पिक्चर दिया है बूक में तो यहाँ पे आप लिखोगे पगडी ओके फिर यहाँ पे लिखा फिल इन ब्लैंक्स बाइब सिलेक्टिंग वर्ट्स फॉम्ड़ भॉर्ट्स defense ब्रेकेट है उसमें से, आपको उपर ब्रेकेट में ककड़ी, पपिता, जलेबी, इक, बहुत सारा दिया है, तो फिर्स्ट क्या है उसमें, इक, इक है, फिर यहां पे लिखा है मीना ब्लेंग खा, तो इक का पिक्चर मीना के बाजु में है, तो आप क्या लिखोगे, मीना इक खा, देन, जलेबी, तो तनीश, जलेबी खा, जिसके बाजु में जो पिक्चर है, उसका, जो ब्लेंग है उसकी, उसके अंदर आपको उसका नाम लिखना है, फिर हीना ककड़ी लाई, एंड मनीश, पपिता, खा, next, match the same words, same words जो match करने है, इड, तो यहाँ पे इड है, तो स्केल की help से आपको यहाँ से यहाँ से यहाँ पे जोइट करना है, फिर इक, इक, तो यह भी स्केल की help से जोइट करना है, ऐसे ही आगे, डफली, गठरी, दरजी, फकीर, एंड लास्ट, शरीफा, इतना दिया है, वो आपको जोइट करना है, ना समझ में आए, तो PDF में से देख लेना, ठीक है, एंड लास्ट क्वेशन, पाक्यों पढ़ो, और लिखो, रीट दे सेंटेंस, एंड राइट, यहाँ पे आपको सेंटेंस दिया है, निमा, चिडिया, उडी, निमा, चिडिया, उडी, तो उडी, फिर है, रहीम, ताली, बजा, मदारी, तमाशा, दिखाता है, एंड लास्ट, बढ़ाई, लकडी, छिलता है, समझ में आ गया, देन, उ है, छोटा उ, वो हम, नेक्स पार्ट में देखेंगे, ओके,